क्या कारण है कि संयुक्त परिवार आजकल कम है?
कि इंसान काम के चक्कर में जो है एक जगह से दूसरी जगह चला गया है, तो एक जगह से दूसरी जगह जब इंसान चला जाता है तो परिवार अपने आप टूट जाता है।
या छोटी छोटी बातों पर जो झगड़े बढ़ते हैं वो भी संयुक्त परिवार टूटने का कारण बनते हैं।
और खर्चे बढ़ने की वजह से भी कई बार ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है कि सोचते हैं कि हम सभी अलग-अलग रहें।
संयुक्त परिवार में रहकर बच्चे की परवरिश होती थी, उसकी देखभाल होती थी, उसको संस्कार मिलते थे, वो एकल परिवार में रहकर नहीं मिल सकते।
सभ्यता और संस्कृति क्या थी, क्या है और क्या हो गई है, इसमें बहुत अंतर हो जाता है सभी चीज़ों में। वो ये सब चीज़ नहीं जान पाता। बच्चा शुरू से ही बांटना और परवाह करना संयुक्त परिवार में ही सीखता है अच्छी तरीके से।
इसी तरह से ही जो है संयुक्त परिवार थे, उनमें छोटे छोटे मनमुटाव अपने आप ही दूर किए कर लिया करते थे, लेकिन अब जो एकल परिवार है उनमें समय नहीं है।
नमस्कार, D5 Channel Hindi देख रहे दर्शकों का मैं वंदना।
और मैं धर्मेंद्र संधू स्वागत करते हैं। दोस्तों, भारतीय संस्कृति का अभिन्न अंग था संयुक्त परिवार, जो देखने में आजकल कम ही दिखाई देता है क्योंकि एकल परिवार ज़्यादा बढ़ गए हैं। उसके पीछे क्या कारण है, इस विषय पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं वंदना जी। वंदना जी, क्या कारण है कि संयुक्त परिवार आजकल कम है?
संयुक्त परिवार कम होने की वजह सिर्फ काम धंधा ही कहा जा सकता है कि इंसान काम के चक्कर में जो है एक जगह से दूसरी जगह चला गया है, तो एक जगह से दूसरी जगह जब इंसान चला जाता है तो परिवार अपने आप टूट जाता है। तो सबसे मेन वजह तो हम यही बता सकते हैं।
बिल्कुल वंदना जी, यही बात है कि रोज़ी रोटी कमाने के लिए हर इंसान को अपने घर से पलायन करना पड़ता है, बाहर जाना पड़ता है, अपना देश, अपनी जो जड़ें हैं उनसे दूर होना पड़ता है ताकि वह रोज़ी रोटी कमा सके। देखा जाता है कि आजकल ज़्यादा रुझान बढ़ रहा है बाहर जाने का भी, वो अलग बात है, लेकिन इसके अलावा भी एक शहर से दूसरे शहर में जब आपकी नौकरी लगती है तो आपको अलग रहना पड़ता है, अपने बीवी बच्चों का ख्याल खुद रखना पड़ता है। इसलिए जो छोटे परिवार हैं, एकल परिवार हैं, उनकी गिनती बढ़ती जा रही है।
संयुक्त परिवार टूटते जा रहे हैं और टूट कई बार तो ऐसा होता है कि सिर्फ एक यही वजह नहीं होती है टूटने की, कई और भी वजह होती है संयुक्त परिवार टूटने की। अ, लोगों को प्राइवेसी चाहिए होती है, एक परिवार को मतलब अपने लिए प्राइवेसी चाहिए होती है। जब परिवार को प्राइवेसी चाहिए होती है तो वो संयुक्त प- परिवार में नहीं हो सकती। तो जितनी प्राइवेसी उनको चाहिए वो जब संयुक्त परिवार में नहीं मिलेगी तो वो अपने आप सोचेंगे कि हम अलग हो जाते हैं, इससे बेटर है कि लड़ाई झगड़े ज़्यादा बढ़ें तो हम अलग हो जाएं, तो फिर वो लोग अलग हो जाते हैं। तो एक वजह ये भी कहा जा सकता है कि संयुक्त वे- परिवार टूट जाता है।
बिल्कुल, जो विचारगत मतभेद भी आ रहा है लोगों के मनों में, वह भी जो संयुक्त परिवार के टूटने का कारण बनता है। जिस तरह से देखा जाता है कि एक पीढ़ी पढ़ी लिखी होती है, दूसरी पीढ़ी बिल्कुल अनपढ़ होती है, इसलिए भी जो संयुक्त परिवार है उनमें रहना पसंद नहीं करते लोग, क्योंकि एक पढ़ा लिखा होगा उसका वैचारिक जो मतभेद है वो लगातार अपने परिवार के साथ चलते रहेंगे। खासकर जो बहू बेटा होते हैं वो अपने माँ बाप से अलग रहना शुरू कर देते हैं, अपने बच्चों की पढ़ाई का वो हवाला देते हैं कि हमारे बच्चों के शहर में पढ़ाई नहीं हो सकती, हम अलग रहेंगे। या छोटी छोटी बातों पर जो झगड़े बढ़ते हैं वो भी संयुक्त परिवार टूटने का कारण बनते हैं।
जी, बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा क्योंकि ज ऐसे में खर्चे भी बढ़ जाते हैं, माँ-बाप साथ में रहते हैं और बुआ अ, चाचा-ताऊ वगैरह अगर संयुक्त परिवार है, सब लोग साथ में हैं तो अगर और कमाने वाला इंसान अगर एक ही हो तो खर्चा सारा उसके ऊपर हो जाता है और खर्चे बढ़ने की वजह से भी कई बार ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है कि सोचते हैं कि हम सभी अलग-अलग रहें।
बिल्कुल वंदना जी, बात हो गई संयुक्त परिवार की और एकल परिवार की। हमने बता दिया कि किस तरह से जो कारण क्या है कि जो संयुक्त परिवार आजकल कम है, लेकिन इसके नुकसान भी हैं।
जी।
जो संयुक्त परिवार में रहकर बच्चे की परवरिश होती थी, उसकी देखभाल होती थी, उसको संस्कार मिलते थे, वो एकल परिवार में रहकर नहीं मिल सकते।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। अ, बच्चा अपनी संस्कृति, अपने त्योहारों को जानने, उस पे कैसे पूजा हो रही है, हमारी सभ्यता और संस्कृति क्या थी, क्या है और क्या हो गई है, इसमें बहुत अंतर हो जाता है सभी चीज़ों में। वो ये सब चीज़ नहीं जान पाता कि हमारी मम्मा कैसे पूजा करती थी, हमारी दादी कैसे करती है और अब हम कैसे कर रहे हैं, तो इसमें भी काफ़ी अंतर आ जाता है।
बिल्कुल वंदना जी, बात की जाए नौकरी पेशा लोगों की तो नौकरी करने के लिए पति पत्नी को ही घर से बाहर रहना पड़ता है और जो बच्चे हैं उनका पालन पोषण नौकरों के हाथों में होता है और नौकर किस तरह से करते हैं यह सभी जानते हैं, वो अपने हिसाब से ही उनका पालन पोषण करेंगे जो अच्छी तरह से नहीं हो सकता। इसलिए मजबूरी है नौकरी पेशा लोगों की, लेकिन फिर भी इस ओर ध्यान देने की ज़रूरत है कि किस तरह से अपने बच्चे की जो परवरिश है वो की जाए।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, क्योंकि बच्चों की परवरिश नौकरों के हाथ में होती है और बच्चों में अधिकतर वही आदतें आती हैं जो नौकरों की होती हैं और फिर बाद में उनको माँ-बाप को ठीक करने में बहुत टाइम लग जाता है और कई बार तो ऐसा होता है कि बच्चा डिप्रेशन में चला जाता है, लेकिन संयुक्त परिवार में इसके विपरीत होता है।
जी।
हेल्दी माहौल के साथ-साथ बच्चा डिप्रेशन में जाने से बच जाता है, नहीं तो वहाँ पे बाहर देखो आप अगर एकल परिवार है, बच्चा डिप्रेशन में चला गया तो उसको उबारने में काफ़ी टाइम लग जाता है और संयुक्त परिवार में है तो डिप्रेशन पहली बात तो होगा ही नहीं, क्योंकि कोई ना कोई घर में ऐसा होता है जो उस बच्चे के करीब होता है और बच्चा अपनी सारी बातें उनसे कह देता है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल वंदना जी, बात की जाए सुरक्षा की तो जो बच्चों की सुरक्षा संयुक्त परिवार में थी, जिसे लेकर कोई भी चिंता का विषय नहीं था, जिस तरह से कोई कामकाज से बाहर जा रहा है तो बच्चे अपने दादा दादी के पास रहते थे, चाचा चाची के पास रहते थे, लेकिन आज बच्चा आपको किसी के घर पे छोड़कर जाना पड़ता है, जहाँ बच्चा अपने साथ ले जाना पड़ता है, ये भी बड़ी समस्या है।
जी, बिल्कुल। और साथ ही बच्चे का जो विकास है वो भी पूरी तरह से नहीं हो पाता क्योंकि घर में अगर दादा-दादी अ, बुआ या फिर कोई भी और बड़ा सदस्य जो भी है घर का, वो बच्चा कुछ गलत करेगा तो तुरंत टोकेगा कि बेटा ऐसा नहीं करना। जबकि बाहर किसी ने देखा, नहीं देखा, कोई किसी ने परवाह की, नहीं की, आपको बताया, नहीं बताया, सारी बातें होती हैं। तो बच्चा शुरू से ही बाँटना और परवाह करना संयुक्त परिवार में ही सीखता है अच्छी तरीके से। ये एकल परिवार के अंदर संभव नहीं है।
बिल्कुल, संयुक्त परिवार ऐसे हुआ करते थे जिनमें छोटे-मोटे मनमुटाव होते थे, उसके बाद सुलह हो जाया करती थी और अ, सभी मिलजुल कर रहते थे। लेकिन आज संयुक्त परिवार नहीं रहे हैं, तो इसलिए जो कलेश हैं, लड़ाई झगड़े भी बढ़ गए हैं, क्योंकि अ, दो बंदों में तीसरे को एंटर होने का मौका मिल जाए तो कलेश का कारण बनता है। इसी तरह से ही जो है अ, संयुक्त परिवार थे, उनमें छोटे-छोटे मनमुटाव अपने आप ही दूर किए कर लिया करते थे, लेकिन अब जो एकल परिवार है उनमें समय नहीं है, दूरियाँ नज़दीकियों के बजाय बढ़ती जा रही हैं।
बिल्कुल, आपने ठीक कहा। बच्चे आदर करना तक भूल जाते हैं कि हम बड़ों का आदर कैसे करें। संयुक्त परिवार के अंदर शुरू से ही आदत करना सिखाया जाता था कि नहीं, ये आपसे बड़े हैं, आपने ऐसे कैसे बोला, आपको ऐसे नहीं बोलना चाहिए था। लेकिन संयुक्त जब एकल परिवार हो गया संयुक्त से, तो फिर बच्चों ने जो क्या किया, क्या नहीं करा, माँ-बाप देखने वाले नहीं, कुछ नहीं, तो फिर वो बाहर किससे कैसे बोल रहा है कुछ नहीं पता होता। अगर बाहर से शिकायत आती है, माँ-बाप पिटाई कर देते हैं, वो बच्चे को समझाते हैं, बच्चा समझता नहीं है, माँ-बाप पिटाई कर देते हैं। ये सॉल्यूशन नहीं हुआ। उस बच्चे को प्यार से समझाया जाए, उसे कहा जाए, उसे परिवार के बारे में समझाया जाए कि एकल परिवार है मगर संयुक्त परिवार जो है वो ज़्यादा ज़रूरी है और संयुक्त परिवार में या आपसे जो बड़े हैं उनसे आदर से बात करें।
बिल्कुल वंदना जी, संयुक्त परिवार में अगर बात की जाए तो रिश्ते इतनी गर्माहट होती थी उन रिश्तों की, एक प्यार होता था, साथ में बैठकर खाना खाना, साथ में बैठकर टीवी देखना, कहीं घूमने जाना है तो सारा परिवार एक गाड़ी में एक साथ जा रहा है। लेकिन वो आज दिखाई नहीं देता, अ, क्योंकि जो त्यौहार थे वो भी अ, संयुक्त परिवार में ही मनाए जाते थे कि अ, तैयारियाँ शुरू हो गई हैं, कोई फूल लगा रहा है, कोई रंगोली बना रहा है, कोई अपना कोई खाना बना रहा है, कोई पकवान पक रहे हैं। लेकिन जो अब है, अब एकल परिवार में ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। संयुक्त परिवार में हर दिन त्योहार की तरह लगता है, जबकि एकल परिवार में सिर्फ त्योहार पर ही त्योहार लगता है, वो भी जब एकल परिवार अपने संयुक्त परिवार की तरफ जाए, यानी कि अपने से बड़ों के यहाँ पे दादा-दादी, नाना-नानी, बुआ वगैरह के यहाँ पर जाए, तभी लगता है कि हाँ, अब त्योहार है, वरना लगता है कि वही अकेलापन, वही सब कुछ। और संयुक्त परिवार में जब सब कोई साथ रहते हैं तो हर दिन ऐसा लगता है कि त्योहार जैसा।
बिल्कुल, संयुक्त परिवार हमारी भारतीय संस्कृति की गरिमा थे, धरोहर थे, लेकिन मजबूरीवश अब देखने को नहीं मिलते। लेकिन फिर भी ज़रूरत है आज संयुक्त परिवारों को फिर एक बार एकजुट होने की, ताकि हमारी संस्कृति का जो परिचय दिया जा सके, जो हमारी संस्कृति थी, संस्कारों वाली संस्कृति थी, उसको दोबारा से जीवित किया जा सके।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, इसमें सामाजिक सुरक्षा भी मिलती है संयुक्त परिवार में। सामाजिक सुरक्षा के साथ-साथ बच्चा संस्कृति, सभ्यता सबसे जुड़ता है।
बिल्कुल सही बात है वंदना जी, बच्चे का जो सर्वांगीण विकास था वो संयुक्त परिवार में ही संभव था। लेकिन जिस तरह से आज भाग दौड़ भरी ज़िंदगी है हमारी, किसी के पास समय नहीं है, अपना ही समय है कि ऑफिस से घर, घर से ऑफिस, छोटे मोटे काम कर लिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं, हम बच्चों को समय नहीं दे पा रहे, जिससे बच्चों के ऊपर बुरा प्रभाव पड़ता है। साथ ही जो पारिवारिक हमारा जो परिवार का बंधन है, जिसमें सभी लोग इकट्ठा बैठते थे, वो अब दूर हो गया है, टूटने लगा है। छोटे छोटे क्लेश हैं जो बढ़ने लगे हैं, यहाँ तक कि जो एकल परिवार है उसमें समझौता या समझाने वाला बड़ा बुजुर्ग नहीं होता कोई भी, और साथ ही जो है तलाक तक भी पति पत्नी की नौबत पहुँच जाती है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने कि इस एकल परिवार के अंदर अनुभवी इंसान की बहुत बड़ी कमी महसूस होती है। अ, एक अनुभवी इंसान होता है तो वो अपने से छोटों को समझाता है कि तुम यहाँ गलती कर रहे हो, ऐसे गलती कर रहे हो, इस- रुक जाओ।
हम्म।
और जो छोटे होते हैं वो बड़ों की बात मानते हैं क्योंकि वो उनका आदर करते हैं, तो वो उनकी बात मान लेते हैं, तो वो बात वहीं के वहीं रुक जाती है, वरना बात कोर्ट कचहरी तक पहुँचती है और फिर तलाक तक नौबत आ जाती है।
बिल्कुल।
तो संयुक्त परिवार के फ़ायदे ज़्यादा हैं जबकि नुकसान बहुत कम है।
बिल्कुल।
साथ ही एक चीज़ और बताना चाहूँगी मैं यहाँ आपको कि अगर संयुक्त परिवार है और कोई बीमार पड़ा है तो उसकी केयर बहुत अच्छे तरीके से हो जाती है, जबकि एकल परिवार के अंदर केयर करने के लिए किसी को ढूंढना पड़ता है कि कौन इसकी परवाह करेगा, कौन देखभाल करेगा, कौन टाइम पे खाना पानी दवाई कौन देगा।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन संयुक्त परिवार में ये कमी बिल्कुल भी महसूस नहीं होती है।
बिल्कुल, संयुक्त परिवार की पहले भी मैंने बात की कि उसमें एक सुरक्षा का भाव था। जिस तरह की खबरें आज हम लोग देखते हैं, पढ़ते हैं कि नाबालिग बच्चों को जो है अपनी हवस का कोई शिकार बना जाता है, उसके साथ गलत हरकतें होती हैं, ऐसा संयुक्त परिवार में नहीं था, क्योंकि बच्चा अकेला नहीं रहता था, हर वक्त किसी ना किसी की निगरानी में रहता था, चाहे बच्चा हो, चाहे घर की कोई लड़की हो, बहू बेटी हो, सब पर निगरानी रहती थी कि हाँ उस परिवार की सदस्य है, कोई ना कोई उसको आते जाते कोई चाचा चाची, नाना नानी, ताया ताई कोई भी देख लेता था, तो एक शर्म का भाव था। लेकिन अब जो है बिल्कुल ही खुला हो गया सारा दौर, सब कुछ ऐसे ही चल रहा है, किसी के मन में डर नहीं रहा, किसी के मन में किसी के लिए कोई शर्म हया नहीं रही।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। जो संयुक्त परिवार है वो ज़्यादा सोशल होता है हमेशा, एकल परिवार की बजाय। तो ज़्यादा सोशल होने पर उन्हें हर चीज़ का पता रहता है कि कहाँ किसके साथ कैसा व्यवहार करना है, किसके साथ कैसे बोलना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो ये कई चीज़ों को यानी कि कई अपराधों को ख़त्म कर देती है ये चीज़ें।
तो इसीलिए संयुक्त परिवार ज़्यादा बेस्ट होता है एकल परिवार की जगह।
बिल्कुल वंदना जी, आपने देखा होगा कि जो हमारा पिछला दौर था उसमें जब शादियां विवाह हुआ करते थे तो तीन तीन चार चार दिन पहले एक संयुक्त परिवार की पूरा चाचा चाची, नाना नानी, मामा मामी सभी एक जगह इकट्ठे हुआ करते थे, बातें हुआ करती थी, पुराने किस्से वहाँ पे लोग सुनाया करते थे कि हमारे समय में ऐसा था, हमारे समय में ऐसा था, हम यहाँ से आए हैं, वहाँ से आए हैं, ये हुआ था। लेकिन जो अब है, अब पैलेस कल्चर शुरू हो गया तो उसमें शादी पे जाते हैं, चाचा अलग जा रहा है, मामा अलग जा रहा है, ताया जी अलग जा रहे हैं शादी पे। वहाँ जाकर भी एक जो गोल टेबल लगे होते हैं उन पे अलग अलग बैठा है, बुआ की फैमिली अलग बैठी है, चाचा की फैमिली अलग बैठी है, ताया जी की फैमिली अलग बैठी है। उनमें मतलब कोई आपस में भाव ही नहीं है कि एक दूसरे को मिलना है, खाना पीना मौज मस्ती तक रह गया है। लेकिन जब पहले विवाह हुआ करते थे तो उसमें लोग पहले ही दो दो तीन तीन दिन पहले तैयारियां करते हुए शामिल होते थे, रात रात भर बातें चलती थी। ऐसा भी कुछ आजकल देखने को नहीं मिल रहा।
बिल्कुल ठीक है, वो अपने अनुभव शेयर करते थे जिसकी आजकल बहुत ज़्यादा कमी है।
हम्म। बिल्कुल।
अनुभव शेयर करने अ, से ही बच्चा आगे बढ़ता है, सीखता है, लेकिन उसके अंदर ऐसा नहीं अब ऐसा नहीं है।
हम्म।
पहले ज़रूर था ऐसा लेकिन अब नहीं है ऐसा। अब तो गए शादी में और आ गए वापस, बस इतना तक ही सीमित होकर के रह गया है।
हम्म। बिल्कुल।
साथ ही साथ एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर अ, संयुक्त परिवार है तो कोई आर्थिक तंगी भी आई है तो सब मिल-जुल करके साथ में हुआ करते थे।
जी।
लेकिन आजकल एकल परिवार होने की वजह से हर कोई साथ में खड़ा नहीं हो पाता है, आर्थिक तंगी उस अकेले इंसान को ही सहन करनी पड़ती है। और कई बार तो उनके जो रिश्तेदार होते हैं वो मना कर देते हैं कि हम आपकी सहायता नहीं करेंगे, लेकिन अगर संयुक्त परिवार है तो फिर वो आर्थिक तंगी का पता भी नहीं चलता है कि कब आर्थिक तंगी आई और चली गई, क्योंकि रहने के लिए खाना पीना छत यही ज़रूरी चीज़ें होती हैं और ये सारी ज़रूरी चीज़ें जो हेड होता है वो किसी भी तरीके से पूरी करे वो कर देता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
वो किसी नीचे वाले मतलब जितने और परिवार के सदस्य हैं उनको किसी प्रकार की तंगी महसूस नहीं होने देता है। तो ये सबसे बड़ा फ़ायदा है संयुक्त परिवार का।
बिल्कुल, हम अपने मन से यही लोगों को अपील करते हैं कि संयुक्त परिवार अगर संभव नहीं है उसमें रहना, क्योंकि सबकी मजबूरी है, किसी ने नौकरी के लिए कहाँ जाना है, किसी ने कहाँ जाना है, तो इसलिए जब भी आपको समय मिले तो अपनों में ज़रूर बैठें, अपने परिवार में ज़रूर जाएं। हो सके तो एक छोटी सी गेट टुगेदर रखें जिसमें आप पुरानी बातें कर सकें, अपने जो अनुभव हैं वो साझा कर सकें, बच्चों को मिलवाएं और ख़ासकर ये कहें कि ये आपके चाचा जी हैं, ये आपकी चाची जी है, ना कि ऐसे करें कि ये आपकी बड़ी आंटी है, ये आपके बड़े अंकल हैं, ये वो वाले अंकल हैं। इस तरह से बच्चों को ना सिखाएं, उनको दिखाएं कि जो असल में नाम हुआ करते थे चाचा चाची, मामा मामी, नाना नानी, वही एक प्यार से लेने वाले नाम थे, उनमें एक भाव छिपा होता था, उसको बिल्कुल ज़िंदा रखने की ज़रूरत है इस समय में।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। बच्चों को अपनी ज़िम्मेदारियों का भी एहसास कराया जाना चाहिए कि तुम्हारी इन सब के प्रति ये ज़िम्मेदारियाँ हैं और तुम्हें ये पूरी करनी है, चाहे तुम संयुक्त परिवार में हो, चाहे तुम एकल परिवार में हो, सभी का आदर बराबर करना है, सभी को एक तरह से देखना है, सभी के लिए तुम्हारा ये फ़र्ज़ बनता है, इसे तुम्हें करना ही करना है।
बिल्कुल, आज हमने वंदना जी चर्चा की संयुक्त परिवार व एकल परिवार पर, उसके नुकसान पर, और अगर संयुक्त परिवार में रहते हैं तो क्या फ़ायदे होते हैं, क्या सीखने को मिलता है, इस विषय पर चर्चा की गई है। ऐसा ही विषय लेकर फिर हाजिर होंगे। फिलहाल मुझे और वंदना जी को इजाज़त दीजिए। धन्यवाद।
नमस्कार।